अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वतना घंटी बजा देना, ताके जब मैं ओनलाइन आओ, तो तुम्हारे फोन की भी घंटी नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत हैं, वमारे यूट्यूब चैनल पर तो आज हम बात करेंगे, डियलेट 23 समिश्टर 2020, गडित पूर अज़ आप प्रसमि पत्रहल, जी आँ दोस्तों काफी बच्चों ने का कि सर क्या हर एक और कोशन को हम 5 सेकर्ट में सॉल्व कर सकते हैं, तो दोस्तों 5 सेकर्ण चैलन इस वीडियो में दोस्तों देखा जायेगा, जो इस बार आपका पेपर आया था, तो क्या दोस्तों हर एक प्रसमे को सिर्फ हम 5 सेकेंड में सॉल्व कर सकते हैं कि नहीं चूंकि दोस्तों कुछ बच्चों के लिए 1 घंटे का भी समय कम पड़ जाता है लेकिन आज हर एक कोशन को दोस्तों सिर्फ 5 सेकेंड में सॉल्व करने की कोशिद करेंगे तो आप इस वीडियो को सुरू से लेकर अंतर तक देखिएगा तैयारी है दोस्तों ये 25 नॉम्बर की जियां दोस्तों आपका पेपर 25 नॉम्बर को होगा तो एक बार दोस्तों चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और सभी बच्चे सुरू से लेकर अंतर तक वीडियो को देखेंगे और हर एक कोशन को सिर इस हमारा पेपर हो जाए और हम अपने दोस्तों की मदद कर पाएं पेपर में तो दोस्तों गडित का प्रस्न पत्रहल 2.5 लाग बच्चे इस पेपर में समलित होंगे ठीक है तो पेपर अच्छा होने वाल है तो चली दोस्तों आज के पहले कोश्चन को देखते हैं पहला किस कोश्चन को कितना समय लगेगा आपको करने में तीसरा कोश्चन था कि निम लिकित में से कौन सी परिमेश संक्या नहीं है एक बात और आपको बता देए question पढ़ने के समय के बाद दोस्तों जैसे हम question पढ़ने न उसमें हमारा time count नहीं होता कौन बनेगा करोड़ पती है कोई भी दोस्तों आप में कुछ game देखा होगा तो पहले question पढ़ने जाता है उसके बाद time दिया जाता है कि आपको 30 second के समय दिया जाता है तो पहले question पढ़ने उसके बाद समय ठीक है न यह मत कर यह का कि आए एक second तो question पढ़ने में चला जाता है ठीक है तो तीसरा question था कि कौन सी परिमे संक्या नहीं है परिमे संक्या नहीं है कि मतलब है आप परिमे संक्या तो दोस्तो आप इसको भी देखते एक सेकंड के इंतर बोल सकते हैं, पाई इसका मान होगा पहले तीन सेकंड में दोस्तो आप तीन कोशन कर सकते थे पेपर में चलिए दोस्तो चोथे कोशन की तरफ बढ़ते हैं, इसमें देखते हैं कितना समय लगेगा नेम लिखी में से सर्वसमिका है तो दोस्त इस question में आपको खाली ये देखना है कि जो आपका बाया पच्छो दाया पच्छ दोनों बराबर है तो देखिए दोस्त इस question को देखते समय आप पहले समझ गऊंगे कि पहला वाला विल्कुल गलत है तीसरा गलत है आपके मन में confusion चौथ है और दूसरे को लेकर रहेगी तो दोस्तो आप इसको भी करने में मुझकिल से आप 2 second में इसको solve कर सकते है जिया दोस्त इस question एक second में ने कम से कम आपका 3 second लग सकता है इस question में दोस्तो दूसरा विकल्प सही होगा जिसे आपर 2x plus 2 हो जाता है बराबर 2x plus 2 ठीक है न दुग गुड़ा करेंगों तो बाय अंदाय बराबर अब पांचमा question दोस्तो हमारे paper में था कि 3 के गाते x plus 2 बराबर 18 तो x कमान आपको बताना था अब देखिए जिन बचों के practice पहले से होगी ने हम आपके सामने practice की बात क्यों कर रहे हैं क्योंकि अगर आप में ऐसा प्रस्न पहले पढ़ा है ठीक है जैसे दोस्ती लिखा था 3 के गाते x plus 2 बराबर 81 लिखा था अगर दोस्ती इस बार paper में आपको ये question आ जा था कि 3 के गाते x plus 2 बराबर 27 तो 27 को आप तुरंट समझ सकते हैं कि 3 के गाते 3 लिखा हुआ है तो यहाँ पर आप तुरंट अपने मन में imagine करेंगे x plus 2 बराबर 3 है तो हमारा x कमान कितना आ जाएगा एक आ जाएगा ठीक है तो इसका फिलाल आंसर कितना आता है 81 था है तो 2 से 81 के मतलब होता है 3 की गाते 4 x plus 2 बराबर 4 तो x कमान आगे 4 मानिस 2 बराबर 2 ठीक है तो पहले question दोस्तो 5 question करने में आपको कितना समय लगा इसको भी 3 second हम मानते है पहले 5 question करने मतलब पहले 5 question करने के लिए 1 second 2 second 3 second 3, 3, 6 second 6, 3, 9 सोचे दोस्तों आप पहले 9 second के अंदर ही 5 number के बहुआ विकल्पी ये प्रसन कर सकते थे ठीक है इस बार दोस्तों आपको ध्यान लखने देगी कभी-कभी paper आसान आता है कभी-कभी x-x plus 6 बराबर 0 इसको solve क्या गया है विदिन दोस्तों 2-3 second में आप इसको इतना बना लेंगे देखिए दोस्तों आपने ये पहला जो step कर लिया ना समझ लिजे दोस्तों आपका question solve हो चुका है ठीक है बाकि दोस्तों आगे का process आपको तो करना ही है कि x- y e common लेंगे वो common लेंगे लेकिन अगर आपके मन में इतना ही समझ में आगया कि हमें ऐसे करना है दीके question करने का तरीका आपको समझ में होना चाहिए ना method क्या होता है इसको तो दोस्तों आपने बोलते हैं आप जब practice करेंगे तो आपको method पता चल जाएगा अगर आपको method पता है तो किसी का बाब भी आपको fail नहीं कर पाएगा साथवा question था कि 5 पुस्तकों का मूले 7 पुस्तकों के मूले से 14 रुपे कम है ठीक है ना जो 5 पुस्तकों का मूले है वो 7 पुस्तकों के मूले से 14 रुपे कम है तो एक पुस्तक का आपको मूल ग्यास करना तो आप दोस्तों देखते समझ जाएंगे 7x-5x बराबर 14 लिखा है ये दोस्तों कब आपको समझने आएगा जब आपके पास practice होगी या दोस्तों आप इसको ऐसे लिख सकते थे कि 5 पुस्तकों का जो मूल ले है ना 7 पुस्तकों के मूल इसे 14 कमें तो मतलब दोस्तों 5x बराबर 7x-14 अब ये x कहां से याथ तो दोस्तों आपको मन में तुरेंट imagine हो जाएगा कि हमने पुस्तक का मूल x माना है तो ऐसे इसको solo करना है ये सब आप कैसे सीखेंगे जब तक आपके पास practice नहीं होगा अगर आप चाहते इसका पूरा प्रस्न पत्रहल देखना उसका link हम नीचे आपको comment box में दे देंगे दोस्तों जहाँ पर हमने पूरा प्रस्न पत्रहल आपके लिए बना रखा है तो ऐसे question दोस्तों आप within second कर सकते हैं जिया दोस्तों इस question को भी करने के लिए आपको मुस्किल से मुस्किल 2 से 3 second का समय लगेगा 3 second इसको भी देते हैं 3 second इसको भी दिया जाता है समय हमने क्या बोला दोस्तों आप सिर्फ एक line जिया दोस्तों अगर आप इतना ही कर लेगें खाली कि 7x-5x बराबर 14 होगा तो बस अगली line तो आप खुद ही कर लेगे न इतना ही दोस्तों पूरे question की पूरी जान इतना ही है आगे तो आप solve कर लेंगे अब दोस्तों हमारा question number 8 वह आता है कि a plus 1 by a बराबर 3 तो a square plus 1 by a square का माल ग्याद करना है देखते दोस्तों आप समझ गए कि जो हमारा ये दोस्तों question दिया गया तो a plus 1 by a बराबर 3 इसको हमें square कर देना दो नो पच्छों का तो ये दोस्तों में a square plus 1 by a square मिल जाएगा question solve हो जाएगा shortcut तरीका होता है b square minus 2 का formula यूज करना है b का मतलब हम 3 माल लेंगे तो 3 के square 9 9 minus 2 बराबर 7 तो दोस्तों इस question को आप मुस्किल दे मुस्किल 2 से 3 सेकेंड में आप इसका आंसर भी imagine कर सकते हैं imagine का मतलब सही वाल आंसर आपके सामने होगा ठीके ये हो गया 9 question दोस्तों equation काफी बार repeat हुआ है कि एक बगीचे में 2025 पौदे लगे प्रक्तेक पंक्ति में उतने ही पौदे लगे जितने बगीचे में कुल पंक्तिया है मतलब जितनी पंक्तिया है और जो पौदे लगें दोनों बरावर है अगर दोनों का आपने x माल लिया तो x square कमान 2025 है अब आपको पता है दोस्तो 45 के square होता है 2025 बस हो गया question 100 तो बस यार ऐसे question करने हैं दोस्तों आपको 3-3 second 4-4 second का समय लग रहा है आप समझ रहे न कितना असान था paper 10 बसमा question था दोस्तों एक पुस्तक कमो ले दिया गया तितना है और इसी प्रकारिकने पुस्तकों कमो ले क्यात करना है हमने आपको example दिया था दोस्तों अगर एक पुस्तक कमो लेकर आपको बता दिये कि आपने जो किताब काफी खरीद के ला रहे हो 10 रपे किये तो आप बताई कि 5 काफी दोस्तों खरीदने कितना रपे लगए तो आप करेंगे 10 गुड़े 5 कर देंगे 10 पचे 50 हो गया बस वही करना था इन दोनों question में भी दोनों का गुड़ा कर देंगे अंसर आ जाएगा अब आता 11 नमर question माइनस एक बटे 2 तथा 5 बटे 4 के मद्धे 2 सम्दूरस्त संख्याई तुरंट दोस्त आप एक कैसी 3 दिलान की देंगे 1 बटे 2 दोस्त लिखा है यहाँ पर देखें नीचे हर क्या 4 दिया और यहाँ दोस्त क्या दे रखा हमार माइनस एक बटे 2 तो क्या करेंगे ? माइनस 1 बटे 2 में दोस्तो दो से गुड़ा, दो से भाग कर देंगे तो क्या हो जाएगा ? माइनस 2 बटे 4, माइनस 2 बटे 4 का मतलब जोकल दो दो सुष्ट नीड़ निचार फिर वह 1 बटे 2 आ जाएगा तो लिखा वाई ये 200 खाले थोड़ा लिखने का pattern हमने change कर दिया अगर हम ऐसे question के practice पहले से कर रहे हैं तो हमें जाता समय नहीं लगेगा आप बीच में 0 ले लेंगे 1 बटे 2, 2 बटे, ठीक 1 बटे 4, मतलब 2 बटे 4, 3 बटे 4, 4 बटे 5 बटे 4 तक फिर माइनस 1 बटे 4, माइनस 2 बटे 4 तक कर लेंगे, बीच की 2 संदूरस यासे निकाल लेंगे question में समय दोस्तों आपको तभी लगेगा दिखे इस वीडियो का आप देख रहे हुए तो एक बात आपके समझ में आ रहा होगा कि हमने ऐसे question के आप practice कर लिए अगर same question आएंगे तो हमें करने में ज्यादा समय नहीं लगेगा इसलिए दोस्तों हम आपसे कहते रहते कि जितने ज्यादा से ज्यादा question के आप practice करेंगे जब दोस्तों से मिलते जूलते या वही question repeat आपके साम में दिखेंगे तो आप उन सभी प्रतनों को with in second एक second के अंदर solve करने के आप छमता रख लेंगे ठीक है बाकी copy वन लिखने में देखें समय तो लगता है आपके मन में solve हो गया यही बड़ी बात है अब देखें दोस्तों आते दो दो नमबर वाले प्रतनों पर आप देखें इसमें कितना समय लगता है ठीके दो नमबर का question है आसान तो होगा नहीं फिर भी कोसिस करेंगे कि 5 सेकेंड के अंदर question हो पाएं x की गाते 4y मैंनस xy की गाते 4 का गुड़न खंड की जैसे question काफी बार repeat होता दोस्तों आप आप आग बंद करके xy कामल लेंगे x3-y3 बचेगा बस हो गया question सौब आप x3-y3 का मतलब formula आपको पता है कि x-y और दूसरे वेकट में x2 प्लस y2 प्लस xy आगे x2 तो रहा गई हो गया question तो देखें कितना आसान है आपको एक बात समझ हम यहीं समझाना चाहते हैं कि आपका paper कभी cutting नहीं आता है जिन बच्चों के पास एक अच्छी practice है न वो बच्चे खुद तो पास होते हैं अपने साथ 10 बच्चों को और पास करा लेते हैं थोड़ी बहुत तो यह अर्बो विकल्पी में help हो जाती है इतलिए दोस्तों हम आपको पूरा process बता रहे है question number 13 में पहुचते हैं एक वर्गाकार मैदान की एक बुझा 28 मीटर लंबी दी गई थी जैदी मैदान के अंदर 4 और 2 मीटर चोड़ा रास्ता पैदल चलने वालों के लिए छोड़ा गया है तो सेस मैदान का 6 तरफल ऐसे question दोस्तों देखें हमने आपको दोस्तों काफी बार बता है कि कोई ये 30 है देखें वर्गाकार मतलब समझ रहे हैंगे आप लोग की 28 मीटर वैसे 30 नहीं क्योंकि 30 मीटर वाला question दोस्तों पहले पूछा गया था तो ठीक हम आपके सामें इसका solution रखते हैं देखें question को दोस्तों आप देखते हैं आप समझ गये कि लिखा है वर्गाकार मैदान की बुझा मतलब दोस्तों वर्गाकार मैदान का मतलब है question पड़ते हैं आप समझ गये कि जो चारों बुझायें वो बराबर होगे, मतलब अठाथाइस यहां दिया गया तो 28 यह भी होगा, 28 यह भी होगा, थोड़ा लंबा दिख रहा है लेकिन 28 यह वरगाकार है, अंदर 202 मीटर चोड़ा रास्ता बनाया गया, वी तरती भी दो मीटर धरती दरती इसी चार मांिनस हो जागे तो चो बिस बुड़े 24 कर देंगे अगर दोसे इसमें गास वाज भी लगवाना होता तो जितना रफज बाह करते थे यह question भी आप solve कर सकते हैं तो मतलब यह सब दोस्तो question repeated है पहले पेपर में यह question पूछा जा चुका, तो मतलब ऐसे question को करने के लिए, आपको मुश्किल से मुश्किल 5 सेकेंड लगेगा, जी यहां दो से में क्या होता है, question की summary आप मन में बना ले, कि question को हमें solve कैसे करना, जब आपके मन में यह आ गया क्या रहा है, ऐसे हम ऐसे बना ल आ रहा है, इसमें अच्छी बात ही, दोस्ते इसमें लिखा था कि 2 मीटर चोड़ा रास्ता, अंदर क्यों हो रहे है, यह question हो गया, मज़ा आ रही हूँ कि दोस्तों आपको समय ने में, क्योंकि question आपने मतलब इसका paper solution हमने आपके सामने रखा था, लेकिन आपको आज लग कि paper कितना असान आता है और आपको कर नहीं पाते हैं, अब आता question number 14, देखे दोस्तों दोनों question 55 second में solve किये जा सकते थे हमने आपके सामने रख दिया है, ठीक है, 14 number question क्या है, दो समरूप त्रिबुजों के परिमाप दिये हैं, 40 और 50, देखे किसी भी त्रिबुज का परिमा प्लस CA का मतलब दोस्ते एक 40 है, दूसरा त्रिबुजों मैंसे बना लेते है, PQR, ठीक है, PQR, तो उसका मतलब होता हमारा PQ प्लस QR प्लस R P, ठीक है, R और P बराबर दोस्तों हमारे रहता है, 50, हम यह आपको दोस्तों समझा रहे हैं, ठीक है, खाली, बाकी ये question करने में ज़्यादा समय नहीं लगने वाला, ठीक है, ये question बहुत बड़ा नहीं है, आसांता question है, पहला दूसरे त्रिबुजों को 6 त्रफल का अनुपात गयात करना, दोस्ता आपको एक बात पता है, A, B बराबर होगा, P, Q के, A, C, बराबर होगा, P, R, K, और B, C, बराबर Q, R, K, अरे मतलब ऐसे नहीं था दोस्तो, A, B आपान P, Q करके, ठीक है, नहीं तो आपको अनुप्यूज होगे, A, B आपान दोस्तो, P, Q हो जाएगा, बराबर, A, C आपान दोस्तो, ये मतलब, A, C आपान, P, R के हो जाएगा, ठीक है, P, R, इसको अच्छे तो लिखते हैं, बराब आपके, बराबर, दोस्तो, आपके ये तीनों को जोड, A, B, B, C, ये करके, आप लिख देंगे, 40 बटे, 50, देखे, दोस्तो, याद रखेगा, जो त्रिबुजों को 6 तरफल का अनुपात आता है, तो एक परिम्य होती है, इसका मतलब होता है, किसी भी भुजा का, स्क्वा होगा, 25, बस ये हमारा आंसर, तो गाइस, इस कोशन को करने के लिए, आपको 5 सेकंड तब लगेंगे, जब आपने ऐसे कोशन की प्रैक्टिस कर रखा होगा, आपने समझा होगा, कि जो त्रिबुजों के परिमाप आते हैं, जो भी आएगा, दोस्तो, इसको, सौट कट तर देख दें, क्या ये पॉसिबल है, 5 सेकंड में, देखें दोस्तो, इस कोशन को 5 सेकंड में करने के लिए, आपके पास एक कैल्पुलेशन होनी चाहिए, तेज वाले, अब 671 दोस्तो जैसे लिखा, तो आपने 671 लिखा, 700 क्या से लिख लिख लिखा, अब इसको आप भाग करने तो थोड़ा समय लग रहा, लेकिन बाकी आप लोग जब solve करेंगे न, तो definitely copy पर आप कुछ और तरीके आपने imagine करें कि इसको solve कर किया जा सकता है, तो definitely 10 सेकंड के अंदर दोस्तों, या 5 सेकंड के अंदर, 10 सेकंड जाद बोलने है, 5 सेकंड में, आप बता पाएंगे कि इसका जो मासा निकल कर आएगा, वो 11 ही आएगा, अब दोस्त अगला question आता, 16 number, देखी question को पढ़ते ही, आप समझ जाएंगे कि इसकी माधिका हमें कैसे बनानी है, माधिका निकालने के लिए दोस्त आपको पता है कि पहले आरूही करम, मतलब आरूही का मतलब होता हमारा नो, नो क्या एक विसम संक्या, विसम संक्या का मतलब माधिका निकालने के लिए, एन प्लस वन बाई टूहां पत का फार्मूला लग जाता है, question हो गया, तो इसको पहले आरूही करम में दोस्तों लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, चलि हम आपको लिख के दिखा देए, पह ग्यारा, पंद्रा, सोला, टोटल जोड ले थे, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, एक संक्या, दोस्तों चूट रही है कोई, इसको भी जरा देखते हैं, तो दोस्तों हमारा है, यह आपर देखें, ग्याराग बाद बारा चूट रहा है न, तो जल बाजिम दोस पाद आके तो इसको आपर लिखते हैं, तो पांच पाद देखें कौन सा आरा, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच पाद दोस्तों मारा आरा, दस, तो मारा फाइनल आंतर हो जाएगा, ठीक है, यह आंतर होगा, तो यह बच्चे गलती करते हैं, तो हमने सोचा इसको भी जरा आपके सामने रख देते हैं, अब दोस्तों अगला कुश्चिन की तरफ हम लोग बढ़ जाते हैं, क्या है अगला प्रतना हमारा, इसको जरा करने की कुश्चिस करेंगे, कि यह पांच सेकंड में पॉसिबल है, या इंपॉसिबल है, देखें, एक आयत की लंबाई उस हो गया कुश्चन लंबाई, जिके दोस्तों पहले हम एकस प्लस 5 रखते हैं तो बहतर होता है नहीं तो आप गन्फ्यूज होंगे, ठीक है कैसे रखना है बता लें, जो हमारा आयत का परिमाप का फार्मूला क्या होता है, आयत का परिमाप बराबर होता है, परिमाप के जि मैजिन करके इतना बना लिया ना कि 26 बराबर 2x प्लस 5 प्लस x, तो इस का माद तो आप ऐसे निकाल लेंगे, 26 बराबर 2 हो जाएगा, 2 बार x जोड़ेंगे तो हो जाएगा 2x प्लस का 5, ठीक अंतर गुड़ा कर लेंगे तो हो जाएगा 4x प्लस का 10, बराबर ये 26 है, तो य एकम 4, 4, 16, x का माद 4 आगे तो दोस्तों हमने जो इसकी लंबाई मानी थी, वो x प्लस 5 मानी थी, तो 4 प्लस 5 कर देंगे, आंसर 9 cm आगया, याद रखना है दोस्तों जल्द वाजी में आप गलती में डिजिट में चुड़ेंगे, यूनिट में चुड़ेंगे, यूनिट म आप जाएंगे, क्योंकि 48 मैक्सिमम है, एक जगे बारम बारतावाली बनाले से खतम माईटर, तो question दोस्तों बहुत ही कठी नहीं था paper में, आप कर सकते थे, पूरा paper दोस्तों अगर हम कहना, अगर copy पर आप करना चाहते, जो बच्चे होंगे topper type वाले, वो किसी भी कीमत प पर को, copy पर दोस्तों हम करें, solution करने के लिए, उनको अधिक साधिक समय जो चाहिए होता है, वो 15 मिनट ही sufficient होता है, 15 मिनट में वो बच्चे पूरा paper solve करके copy में बैट जाते, क्योंकि या 5 बहुत बहुत कल्पी, लिखने में दोस्तों हम कहरें, कि मुस्किल थे मुस्किल जानने के 5 questions है, तो 5 मिनट का समय आप देते, लिखने के लिए, समझने के लिए 5 seconds बहुत होता है, तो 1 मिनट यह हो गया, 5 मिनट यह 6 मिनट हो गया, बाकि दोस्तों हम करें, आपको 2-2 मिनट लग जाता है, ठीक है, total यहाँ पर होते है, 7 questions, तो 7 दूनी 14 मिनट, बाकि दोस् मिनट लग जाते हैं आपको, लेकिन आपको बता दें, 15 मिनट में भी हो सकता है, क्योंकि हर question को करने में 2 मिनट का आपको समय ना लगता है, कुछ में तो 1 मिनट भी लगता ना, यहाँ पर भी, तो मतलब paper कभी दोस्तों कठील नहीं आता है, बच्चे परिसान होते हैं कि सर में 1 गंटे का समय कम पढ़ गया, तो वही है, कि जिसके पास practice होगी, वो बच्चे तुरंत कर लेंगे, अभी हम आपको बता रहे, अगर question देखेएगा 25 नमर को, इसमें से कुछ भी repeat होगा तो उसको करने कि लिए आपको दोस्तों within second में, एक second में आपका दिमाग काम कर जा मौल मस्ती करिए, लेकिन पढ़ाई भी होनी जरूरी है